भारती फोजी अड़े पर हमला, मसला कश्मीर से जान छुडाने का बहाना भारती जेरे इंतजाम मगबुजा कश्मीर में भारती बरिगेड हैटकौर्टर पर हमले में 17 भारती फोजी हालाक हो चुके हैं जबके मतादद जख्मी हैं भारती मीडिया के मताबिक हमला 12 मुला के इलाके में उड़ी सेक्टर पर किया गया जहां चार मसल्ला अफराद ने गुसकर फोजी हैटकौर्टर पर शदीद फारिंग और भम दमाका किया जिसके नतीजे में कई बेरकों में आग लग गई और 17 फोजी मौके पर हलाक हो गए मकबूजा कश्मीर के जिस इलाके में ये हमला हुआ ये बारा मुला का वो इलाका है जहां कश्मीरी मुजाहिद कमांडर बुरहान मुजफरवानी की शहादत के बाद दो माह से जाइद अरसे के लिए कर्फियू नाफिज रहा 12 मुला के अलावा मकबूजा कश्मीर के उन तमाम इलाकों में बहारती अफ़ाज का कर्फियू नाफिज रहा जहां जहां से कश्मीरी अपने हुकुक की आवाज बुलंद करने के लिए सणकों पर निकलने की कोशिश करते रहे मकबूजा कश्मीर में बुरहानवानी की शहादत के बाद कश्मीरी नौजवानों में आजादी के जोचो जजबे की एक नई रूह दोड़ाई है जिसने कश्मीरियों को बैदार किया है और अपने उपर मसलत बहारती काबिज फोच के खिलाफ सर उठाने की जुर्ट पैदा कर दी है कश्मीरी नौजवानों की जदो जहद को बहारत ने बज़ोरे बाजूर रोकने के लिए नवे से जाएद कश्मीरियों को दो माह के अरसे में फाइरिंग करके शहीद कर दिया जबके नो हजार से जाएद अफराद को आंसू गेस और पैलिट गन से शदीद जखमी किया जिन में हजारों कश्मीरी अपनी बेनाई खो चुके हैं बाहरत की इस हड़दर्मी और सितंगरी के खिलाफ पाकिस्तान ने मुصर आवाज उठाई और दनिया भर से भी इंसानी हुकूप की सरीह पामाली करने पर बाहरत के खिलाफ सक्त रदे अमल सामने आया पाकिस्तान ने निहते कश्मीरियों पर बहारती मजालिम के खिलाफ अक्वाम मतहिदा में जाने का एलान किया और पाकिस्तान के आर्मी चीफ वजीर आजम और विजारत खारिजा की जानिव से कश्मीर मौामले पर दो टोक मौकफ ने बहारत को बावर कराया कि पाकिस्तान कश्मीर इश्यू से किसी भी तोर पर दस्तबरदार नहीं हो सकता इसी असना में पाकिस्तान ने अक्वाम मुताहिदा के इजलास सितंबर 2016 में बहारत के खिलाफ पाकिस्तान में देश्चतगर्दी फैलाने بلوچستان میں دخل اندازی اور کشمیریوں پر مظالم کے تمام ثبوت اقوام متحدہ میں پیش کرنے کا اعلان کیا جس کے بعد بھارت نے اقوام متحدہ میں سبکی سے بچنے اور مسئلہ کشمیر سے نظریں چورانے کے لیے مختلف हیلے بہان تراشنے کی ناکام کوشش کی لیکن اب بھارت کو فوجی ہیڈکوارٹر پر حملے کی صورت میں اقوام متحدہ میں پیش نہ ہونے کا بہترین بہانہ میسر ہو چکا ہے मुबस्रین और दिफाई तज़्यकारों का कहना है कि मुम्किन है कि मुदी सरकार ने ये हमला अक्वाम मुटहिदा में न जाने के लिए खुद करवाया हो क्योंकि हमले के फौरान बाद नरिंदर मोदी ने अक्वाम मतहिदा के इजलास में शर्कत ना करने का एलान किया है मुबस्रीन का ख्याल है कि बहारत पाकिस्तान के खिलाफ पहले भी ऐसे बेबुनियाद इल्जामात आइद कर चुका है मगर तहकीकात के बाद बहारत खुद ऐसे हमलों में मलवस निकला जिसकी माजी में कई मिसाले मिलती है हमले के बाद बहारती वजीर दाखला राज नाथ सिंग ने भी दोरह रूस और अमरीका मलतवी करते हुए दबे लफजों में पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई की जबके दूसरी जानिब हमले के चन्द मिनट बाद बहारती मीडिया ने एक पलानिंग के तहट पाकिस्तान के खिलाफ हस्ब साबिक मकरूह प्रोपेगंड़ा शुरू कर दिया जिस से थाबित होता है कि बहारती मीडिया इंडियन इस्टेबलिश्मिंट के हुकम पर हर मौ पाकिस्तान के सर डालने में हमेशे की तरह पेश पेश है याद रहे कि पाकिस्तान के वजिर आजम मौम्मद नवाशरीफ अक्वाम मुतहिदा में मसला कश्मीर पर दोटोक मौकफ अपनाने और बहारती मुदाखिलत के खिलाफ सुबतों के फराहमी की मुकमल तैयारी के सा इजलास में शरकत का अंदिया दे चुके हैं मिया नवाशरीफ अक्वाम मुतहिदा के इजलास में शरीक होंगे और मसला कश्मीर पर खुसूसियत के साथ बात करेंगे